गाइज मुझे एक ही टाइप का कमेंट कई भाइयों का बार बार आ रहा था, जैसे जीके फैक्ट वीडियो। इस भाई का कहना है कि सर मेरी रैबिट काट रही है क्या करें। वीरभद्र मिश्रा, इस भाई का भी यही कहना है कि सर मेरी रैबिट काट रही है क्या करें। और जसमीत कौर, इस सिस्टर का कहना है कि भैया मेरी मादा खरगोश बार बार क्यों काट रही है, पहले नहीं काटती थी, प्लीज वीडियो में बताएं, प्लीज भैया हेल्प मी। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ देखने और जानने वाले हैं कि मादा खरगोश बार बार काटने क्यों लग जाती है और खरगोश के बार बार काटने की आदत को कैसे छुड़ाएं और खरगोश के काटने पर क्या करना चाहिए। तो गाइज अगर आपके पास भी खरगोश है और आप भी एक पेट रैबिट लवर हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, जिससे आप भी अपने काटने वाले खरगोशों को आसानी से मैनेज कर पाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइज ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस khargosh Ke Kat Lene Per हमें क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए ये जानने से पहले और खरगोश के बार बार काटने को कैसे रोकें ये सब जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि खरगोश किन किन कंडीशन में और क्यों काटने लग जाते हैं। नंबर वन, मादा खरगोश के प्रेग्नेंट होने पर। गाइस जब मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाती है तब अगर उसे कोई छूने की कोशिश करे या गोद में उठाने की कोशिश करे तब मादा खरगोश अपने पेट में बन रहे बच्चों की सेफ्टी के लिए काटने लग जाती है। इसलिए आप हमेशा प्रेग्नेंट हो जाने के बाद मादा खरगोश को बहुत ज्यादा डिस्टर्ब ना करें, वरना वो आपको काट सकती है। बट बच्चे देने के बाद मादा खरगोश खुद ही नॉर्मल हो जाती है और फिर वो काटना भी बंद कर देती है। इसलिए आप मादा खरगोश के प्रेग्नेंट हो जाने के बाद उसको अच्छे से खिलाएं पिलाएं और उसे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें और ना ही बार बार उसे टच करें। नंबर टू, अनजान होने पर। गाइस जब कोई रैबिट किसी को पहली बार देखता है या अनजान होता है तब भी उसे छूने पर वो काट सकता है या काट लेता है। चाहे आप उसे एक बार टच करें या बार बार, वो हमेशा काटने की ही कोशिश करेगा। इसलिए आप नए रैबिट के साथ पहले थोड़ा बॉन्डिंग क्रिएट करें, दोस्ती करें, फिर उसे छूने या गोद में उठाने की कोशिश करें जिससे वो आपको ना काटे। नंबर थ्री, डिस्टर्ब और गुस्सा होने पर। गाइस जब किसी खरगोश को कोई बार बार बहुत ज्यादा गोद में उठाने की कोशिश करता है या देर तक उसे गोद में उठाता है या देर तक उसे गोद में उठाकर रखता है तब भी खरगोश गुस्से में आकर काट सकता है। और अगर कोई खरगोश बहुत ज्यादा डिस्टर्ब रहता है या उसे कोई अंदरूनी दर्द या तकलीफ होती है तब भी उसे टच करने पर वो काट लेता है। इसलिए गाइज आप हमेशा अपने रैबिट को प्यार से रखें और कभी-कभी उसकी मनपसंद चीजें भी अपने हाथों से खिलाएं, जिससे वो आप पर हमेशा भरोसा करता रहे और भूल कर भी ना काटे। Number four, natural habit. Guys बहुत से रैबिट के बचपन से ही काटने की आदत हो जाती है, जिससे वो बड़े होने पर भी नहीं छूटती है और जब उसे कोई अडॉप्ट करके घर लाता है और उसे उठाने की कोशिश करता है तब भी खरगोश एक बार या फिर बार बार बाइट कर लेते हैं। उसके लिए आपको कभी भी अपने खरगोश को मारना पीटना या चोट नहीं पहुंचाना है। नंबर फाइव, बच्चे देने के बाद। गाइस बहुत सी मादा खरगोश जो बच्चों को कहीं बिल वगैरह में या घर के अंदर जन्म दे देती है और एक अच्छी माँ होती है वो भी जब कोई उसे या उसके बच्चों को छूने की या टच करने की कोशिश करता है तब भी वो बच्चों की सेफ्टी को ध्यान में रखकर काट सकती है। और गाइस जब बात करते हैं कि अगर किसी कारण से खरगोश काट लेता है तब हमें क्या करना चाहिए और खरगोश के काटने से क्या बीमारी या प्रॉब्लम हो सकता है, तो गाइस खरगोश के काटने से कभी भी कोई भी बीमारी नहीं होती है। इसलिए आपको खरगोश के काटने पर यह सोचकर कि आपको रेबीज या किसी भी और प्रकार की बीमारी हो जाएगी जरा भी टेंशन नहीं लेना है और ना ही बहुत ज़्यादा घबराना है। हाँ, आप अपनी तसल्ली के लिए टिटनेस का इंजेक्शन लगवा सकते हैं और जब खरगोश काट ले तब आप उस जगह पर डिटॉल या सेवलॉन से साफ सफाई करके वहां कोई भी ऑइंटमेंट डॉक्टर की सलाह से लगा सकते हैं। गाइस मैं इंजेक्शन वगैरह लगाने की बात सिर्फ आपको आपकी तसल्ली के लिए कह रहा हूं बस। और गाइस चोट या घाव ज़्यादा होगा तब भी घाव के सूखने और भरने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि गाइस खरगोश शुद्ध शाकाहारी जानवर होते हैं जो बिल्कुल बकरी की तरह ही प्रक्रिया करते हैं। इसलिए गाइस आज से आप हमेशा खरगोश के काटने पर जरा भी ना घबराएं और ना ही टेंशन लें। तो गाइज I hope कि अब आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि खरगोश किन किन कारणों से अचानक काटने लग जाते हैं। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी और वीडियो में खरगोश की किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।